हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज हम जो है जो कि BahiniScheme जिसको हाल ही में सिक्किम के जो गवर्नमेंट है उन्होंने मुफ्त जो सैनिटरी पैड है उसको प्रोवाइड करने के लिए वेंडिंग मशीन स्थापित करने के लिए जो है एक जो स्कीम है उसके बारे में घोषणा वो कर रहे हैं। तो आज का ये जो वीडियो जो है उसी के ऊपर है कि इस योजना के अंतर्गत क्या-क्या आएगा और इसमें मतलब क्या-क्या लाभ होगा लड़कियों को और इससे क्या-क्या फ़ायदा होगा। तो इन सभी के बारे में जो हम आज के इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा और जो भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं उन सब के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। तो इस वीडियो को जो है एंड तक ज़रूर देखिएगा और अभी तक अगर आप लोगों ने हमारा चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको अगला नोटिफिकेशन मिल सके। और इस वीडियो को एंड तक देखने के साथ साथ प्लीज़ Like करना मत भूलिएगा। तो चलिए आज का जो डिस्कशन है वो अभी हम शुरू करते हैं। तो हाल ही में जो है अभी सिक्किम के जो गवर्नमेंट है उन्होंने अभी एक जो मतलब सैनिटरी पैड को जो है उसको प्रोवाइड करने के लिए जो वेंडिंग मशीन है उसको स्थापित करने के लिए एक स्कीम मतलब उसकी घोषणा करने वाले हैं जिसका नाम BahiniScheme है। और ये जो है ये पहली बार है कि किसी कोई भी जो मतलब स्टेट गवर्नमेंट है आ, उनके उन्होंने जो है क्लास नाइन टू ट्वेल्व में पढ़ने वाली जो लड़कियाँ जो है सभी जो लड़कियाँ जो है उनको इस तरह के कुछ मतलब प्रोग्राम के तहत कवर करने का निर्णय लिया गया है। तो अभी ये जो है इसका मतलब कुछ पर्पोज भी है और क्यों लिया गया है तो इसके बारे में हम अभी डिस्कस करेंगे। तो ये जो मतलब ये जो स्कीम जो है तो इसका मेन पर्पस क्या है, तो इसका यही है उद्देश्य कि माध्यमिक और वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय जाने वाली लड़कियाँ जो है मतलब यानी कि जो कि हाई स्कूल तक जो पढ़ने वाली क्लास नाइन से ऊपर जो पढ़ने वाली जो लड़कियाँ जो है तो उन लड़कियों को जो है मुफ्त और सुरक्षित सैनिटरी पैड तक सौ परसेंट की जो पहुँच जो है मतलब हंड्रेड परसेंट की एक्सेस जो है उसको प्रोवाइड करना है। और इसका उद्देश्य ये भी है कि स्कूलों से जो लड़कियों की जो ड्रॉप आउट को रोकना और मासिक धर्म स्वच्छता के बारे में जो है जागरूकता बढ़ाना भी है। तो अभी देखिए कि आ, कुछ लड़कियों को जो है अभी मतलब जो टीनेजर लड़कियां हैं तो उन लोगों को कुछ प्रॉब्लम्स हो जाती है कभी कभार, तो इन सभी के बारे में जो है जागरूकता पैदा करना है, यानी कि अवेयरनेस पैदा करना है, उन सभी को मतलब कंफर्टेबल फील कराना है और इसके लिए जो है ये योजना हाथ में ली गई है। तो ये जो स्कीम जो है इसको सुलभ इंटरनेशनल के सहयोग से राज्य सरकार द्वारा 2018 में शुरू किए गए एक प्रयोग पर आधारित है, जहाँ पे कुछ स्कूलों में जो है वेंडिंग मशीन लगाई गई थी। सुलभ इंटरनेशनल भारत आधारित एक सामाजिक सेवा संगठन है जो कि शिक्षा के माध्यम से जो है मानव अधिकारों, पर्यावरण स्वच्छता, ऊर्जा के गैर पारंपरिक स्रोतों, अपशिष्ट प्रबंधन और सामाजिक सुधारों को जो है बढ़ावा देने के लिए ये काम करता है। ठीक है, तो इसकी जो है इसकी स्थिति आ, क्या है। तो अभी देखिए कि जो भारत में जो है जो कि मेंस्ट्रुअल जो हेल्थ जो है उसकी स्थिति क्या है, उसका स्टेट क्या है। तो राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण यानी कि N F H S four two thousand fifteen sixteen के अनुसार जो है भारत में 355 मिलियन से ज़्यादा जो आ, मासिक धर्म वाली जो महिलाएँ हैं वो है। हालाँकि केवल 36 परसेंट जो महिलाएँ जो है उनके द्वारा स्थानीय या व्यावसायिक रूप से उत्पादित सैनिटरी नैपकिन का यूज़ करने की सूचना मिली थी। तो अभी ये जो मेंस्ट्रुअल जो प्रोसेस जो है उसके दौरान जो है इन उत्पादों का जो उपयोग है, यूज़ जो है उसको करने वाली महिलाओं के मतलब प्रतिशत में यानी कि परसेंटेज में जो है देश भर में उल्लेखनीय सुधार हुआ है। खास तौर पे जो है इससे दमन और दीव तथा दादरा और नगर हवेली, पश्चिम बंगाल और बिहार में जैसा कि हाल ही में जानी आ, मतलब जारी जो N F H S five के पहले चरण में जो है अनुमान लगाया गया था। तो उसके बावजूद भी जो है भारत में मासिक धर्म स्वास्थ्य एक कम प्राथमिकता वाला मुद्दा बना हुआ है, जो कि वर्जनाओं, शर्म, गलत जो सूचनाओं और वस्वच्छता जो कि मतलब सुविधाओं तथा मासिक धर्म उत्पादों तक जो है खराब पहुँच का कारण प्रभावित है। तो इसके रिलेटेड जो है कुछ इश्यूज भी है, कुछ मुद्दे भी है, वो कैसे है। तो अभी देखिए कि पहला जो इशू जो है, जो कि अभी एक्सेस सॉरी अभी जो है हमने एम के बारे में तो बात कर ही ली है इस स्कीम की। तो अभी सामाजिक जो प्रतिबंध है वो पहला एक मुद्दा है, जो कि मासिक धर्म के दौरान जो है सामाजिक प्रतिबंध महिलाओं के स्वास्थ्य, समानता और निजता के अधिकार का उल्लंघन करते हैं। देन उसके बाद आता है स्कूल ड्रॉप आउट। तो महिला एवं बाल विकास मंत्रालय M O W C D द्वारा जो है एकीकृत बाल विकास सेवा यानी कि आई सी डी एस योजना के तहत जो है साल 2018 से 19 में किए गए एक जो मतलब सर्वेक्षण जो है, सर्वे जो है उसमें बताया गया है कि क्लास सिक्स टू एट में जो मतलब लड़कियाँ जो एडमिशन लिया हुआ जो लड़कियाँ जो होती है उनमें से एक चौथाई से ज़्यादा जो है वो जल्दी ही स्कूल छोड़ देती है, क्योंकि उन लोगों को इसके बारे में जानकारी नहीं है, कुछ शर्म के मारे या कुछ भी हो तो उसके लिए वो लोग स्कूल छोड़ देते हैं, ठीक है। तो उसके बाद आता है शिक्षा तक असंगत पहुँच। तो मासिक धर्म स्वास्थ्य पर शिक्षा तक जो है असंगत पहुँच आ, मतलब उसके कारण युवा लड़कियों के लिए जो है मासिक धर्म का अनुभव और भी ज़्यादा मतलब टफ हो जाता है, कठिन हो जाता है। तो उसके बाद आता है कार्यबल में कम भागीदारी। तो कई नियोक्ता मासिक धर्म वाली महिलाओं को एक समस्या के रूप में देखते हैं, क्योंकि वे जो है मासिक धर्म में काम को मतलब काम में जो है अक्षमता और कार्यबल में कम भागीदारी के साथ जोड़ते हैं। तो देखिए कि कुछ लोगों का जो होता है कि अगर कोई भी लड़की अगर पीरियड्स के दौरान जो है वो मतलब वीक होती है या कुछ भी हो तो उसको काम नहीं करना चाहिए, या ऐसा कुछ मेंटलिटी अभी भी हमारे समाज में है, तो इसी वजह से जो है ये मतलब होता है। देन अभी इसके लिए जो है गवर्नमेंट ने कुछ मतलब मेंस्ट्रुअल जो ये जो प्रोसेस जो है इसके लिए स्वच्छता कुछ योजना बनाया है, यानी कि मासिक धर्म स्वच्छता योजना कुछ इसका मतलब बनाया गया है। तो इसका जो उद्देश्य जो है वो है जो कि किशोरिया यानी कि जो टीनेजर जो गर्ल्स जो है उनमें मासिक धर्म स्वच्छता के प्रति जागरूकता बढ़ना बढ़ाना है। और फिर ग्रामीण क्षेत्रों में जो है जो टीनेजर जो गर्ल्स जो है होती है उनके लिए जो है उच्च गुणवत्ता वाले जो सैनिटरी नैपकिन जो है मतलब हाई क्वालिटी वाले जो मतलब सैनिटरी जो नैपकिन है उस तक पहुँच और उपयोग में वृद्धि करना है, यानी कि उस यूज़ में जो है मतलब बढ़ोतरी करना है उसके। और पर्यावरण के अनुकूल जो है तरीके से सैनिटरी नैपकिन का मतलब सुरक्षित निपटान सुनिश्चित करना है। तो ये इससे रिलेटेड है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही है। आशा करती हूँ ये जो वीडियो जो है आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होगा और जो भी आप लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए प्रिपरेशन करें उन सब के लिए भी बहुत ही फ़ायदा पहुंचाएगा। तो इस वीडियो को जो है एंड तक ज़रूर देखिएगा और लाइक करना प्लीज़ मत भूलिएगा। और कल जो है हम फिर मिलेंगे ऐसे ही एक वीडियो के एनालिसिस के साथ। तो तो तब तक के लिए जो है हमारे वीडियोस को देखते रहेंगे, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलिएगा। और प्लीज़ जो कोई भी अगर सुझाव हो तो कमेंट करना प्लीज़ मत भूलिएगा हमारे वीडियो से रिलेटेड। तो please keep watching our videos, take care, good bye.